नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NewUTKARS IAS YouTube channel में। आज का जो मेरा वीडियो है वो मैं लेकर के आया हूँ ताम्र पाषाणकालीन सभ्यता के बारे में। ताम्र पाषाण काल के बारे में जिक्र करेंगे, उनकी संस्कृतियों के बारे में देखेंगे और भारत के मैप पर हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये ताम्र पाषाणकालीन जो संस्कृति है वो कहाँ कहाँ पर फैली है, तो उसके बारे में आपको बताएंगे। तो आइए देखते हैं। चूँकि मैं बता दूं जो ये संस्कृति है वो नौ पाषाण काल के बाद में ये संस्कृति आई है और इसमें हम जब देखेंगे तो इसका जो टाइम पीरियड देखने को ये करीब 2000 से 1000 बीसी के आसपास का टाइम ड्यूरेशन है। और ये जो ये सभ्यता है वो हड़प्पा कालीन सभ्यता के समकक्ष भी है और उसके बाद तक ये सभ्यता चलती रहती। फिर चूंकि मैं इस टॉपिक को इसलिए पढ़ रहा हूँ, पहले खैर इसको मैं चाहता तो बाद में बता सकता था सिंधु घाटी सभ्यता के बाद, लेकिन चूंकि एक क्रम वाइज में चल रहा हूँ क्योंकि आप जान रहे हैं कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो कांस्य युगीन सभ्यता है, लेकिन ये जो सभ्यता है वो क-, कौन से ताम्र तांबा मतलब ताम्र पाषाण काल की मैं बात कर रहा हूँ। तो आइए देखते हैं, इसकी बात करेंगे तो ये ताम्र पाषाण काल है या इसको Chalcolithic Age भी के नाम से भी जानते हैं। तो Chalcolithic Age या कॉपर एज के नाम से इसको हम जानते हैं। तो आखिर ये कौन कौन से भारत के संदर्भ में हम देखेंगे तो क्या क्या कैसे कैसे डिवीजन किया जाएगा और इसमें परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट कौन कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जिनसे आपके परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि आखिर ये संस्कृति कहाँ कहाँ पर कोई क्षेत्र दे दिया जाएगा, कभी नाम पूछ लिया जाएगा किस राज्य में स्थित है या कभी पूछ लिया जाएगा कि यहाँ से क्या मिला। तो ये सभी परीक्षाओं से संबंधित प्रश्न है, सभी प्रश्न आपके सामने लेकर के आएंगे। इधर भारत का मैप बना हुआ है जिसमें मैंने कुछ प्रमुख क्षेत्रों का मैंने जिक्र भी किया है और उसके साथ में हम उन क्षेत्रों को मैंने यहाँ पर बता दिया है कि कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ें मिली हैं। अगर जो आपको साफ नहीं भी दिख रहा है तभी जो मैं बातें बता रहा हूँ उनको ध्यान से सुनिएगा। आइए बात करते हैं ताम्र पाषाण काल। ताम्र पाषाण काल की बात करेंगे तो नौ पाषाण काल के बाद ये धातु का प्रयोग, इसमें जो तांबे का प्रयोग हुआ इसलिए इसको बोला गया Chalcolithic Age या ताम्र पाषाण काल बोलते हैं। इसमें ताम्र है मतलब तांबा और पाषाण मतलब पत्थर है, मतलब ऐसा काल जिसमें तांबे और पत्थर दोनों का प्रयोग हो रहा था, इसलिए इसको बोला गया ताम्र पाषाण काल के नाम से इसको हम जानते हैं। तो इस जो कि ये जो ताम्र पाषाण काल है इसकी संस्कृति को जब हम देखते हैं तो इसमें हमें देखने को मिलता है भारत में जब इसको डिवीजन करेंगे तो करीब चार पार्ट में इसको डिवीजन करते हैं, मुख्य रूप से तीन है लेकिन चार पार्ट में इसको हम डिवीजन करके बता रहे हैं। तो आइए देखते हैं कौन कौन से। तो चार पार्ट में देखेंगे तो एक तो मध्य प्रदेश है, दूसरा उत्तरी दक्कन या महाराष्ट्र का क्षेत्र, तीसरा राजस्थान और पांच चौथे नंबर पे पूर्वी क्षेत्र है। पूर्वी क्षेत्र का मतलब बंगाल का क्षेत्र, थोड़ा बहुत झारखंड और बिहार का क्षेत्र भी इसमें आ जाएगा। तो ये क्षेत्र हैं। अब आइए देखते हैं, इसमें जब हम देखेंगे तो मध्य प्रदेश में देखेंगे तो मध्य प्रदेश की जो टाइम ड्यूरेशन हम देखेंगे तो जो मध्य प्रदेश है, ये मध्य प्रदेश आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो सबसे पहले यहाँ पर दो संस्कृतियां पनपी। दो संस्कृतियां कौन कौन सी थी? पहले थी कायथा संस्कृति। कायथा संस्कृति का जो टाइम पीरियड है वो 2200 से 2000 बीसी के बीच में, और ये ताम्र पाषाण काल में देखेंगे तो सबसे पुराना कह सकते हैं, पुरानी संस्कृति है जिसको हम बोलते हैं कायथा संस्कृति। तो इसको याद रखिएगा, टाइम ड्यूरेशन 2200 से 2000 बीसी के बीच में है, इसको याद रखिएगा।
और जब ये कायथा संस्कृति के बाद में जब हम देखेंगे, जब ये संस्कृति जो थी वो विलुप्त हो गई, या कहें कि संस्कृति के बाद उसी संस्कृति पर एक नई संस्कृति आई जिसको बोला गया मालवा संस्कृति। तो मालवा संस्कृति की जो टाइम ड्यूरेशन 1800 से 1200 बीसी, और ये नर्मदा नदी के तट पर आप देखेंगे तो यहीं पर आपको दिखेगी, याद रखिएगा नर्मदा नदी के तट के पास में। उत्तरी दक्कन की बात करेंगे तो उत्तरी दक्कन में हम देखते हैं महाराष्ट्र का क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र आप देखेंगे महाराष्ट्र में जैसे अहमदनगर हो गया, यहाँ पे नासिक हो गया, मतलब आज क्षेत्र बता दें तो गोदावरी के नदी के आसपास का क्षेत्र, उसकी सहायक नदियां जैसे प्रवरा नदी है, दायमाबाद उसके किनारे, तो उन सब का क्षेत्र जो था ये यहाँ पे फेमस था, तो इसको याद रखिएगा। इसको जौरवे संस्कृति के नाम से भी जानते हैं, जौरवे यहाँ का एक स्थान भी है। तो जौरवे संस्कृति प्रवरा नदी के किनारे, गोदावरी की सहायक नदी प्रवरा नदी है, तो दायमाबाद उसी किनारे स्थित है। तो कह सकते हैं नदी पूछ लिया जाए तो आप याद रखिएगा, तो ये प्रवरा नदी है, दायमाबाद इसी किनारे स्थित है। राजस्थान की बात करेंगे तो राजस्थान में संस्कृति है आहाड़ संस्कृति। आहाड़ संस्कृति की जो हम बात करेंगे तो ये हमें देखने को मिलती है ये बनास नदी के पास में। बनास सुने ना, क्षिप्रा नदी, बनास नदी, ये सब इनको आप याद रखिएगा, तो उसी के किनारे यहाँ पर ये उस संस्कृति है। अब इसके बाद देखेंगे तो जो ये नदी है इसको बोलते हैं, मतलब ये क्षेत्र है पूर्वी क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र है बंगाल का क्षेत्र है। बंगाल के क्षेत्र में देखेंगे तो यहाँ पर कुछ खास चीजें नहीं मिलती हैं, लेकिन इसका कोई टाइम पीरियड डिसाइड नहीं किया गया है। टाइम पीरियड डिसाइड नहीं होने की वजह से इसको कह सकते हैं, कह, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि यहाँ से कुछ चीज़ें मिली हैं जो ताम्रपाषाणकालीन सभ्यता को दर्शा रही हैं। जैसे कि यहाँ पर मछली पकड़ने के कांटे मिले हैं तांबे के, साथ साथ में आप देखेंगे तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि चावल के साक्ष्य मिले। तो वर्तमान संदर्भ में भी देखें तो वो जो क्षेत्र है बंगाल का, वहाँ पर भी कहते हैं, इसलिए कहा जाता है कि यहाँ के लोग क्या करते थे कि मछली पालते थे और चावल, तो यहाँ के लोगों की मुख्य खुराक मछली चावल थी, जो वर्तमान संदर्भ में भी अब बंगाल में देखेंगे तो आपको देखने को मिलता है मछली और चावल। तो ये क्षेत्र जिसमें से मिदनापुर हो गया, वीरभूमि हो गया, यहाँ से कुछ साक्ष्य वगैरह यहाँ से देखने को मिलते हैं, कृषि वगैरह के साक्ष्य वगैरह सब यहाँ मिलते हैं। तो आइए देखते हैं, एक एक जगहों को उठाएंगे तो देखते हैं राजस्थान के प्रमुख, महाराष्ट्र के, मध्य प्रदेश के और पश्चिम बंगाल के, इतने क्षेत्र हैं। शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश से। तो मध्य प्रदेश में कौन कौन से क्षेत्र हैं उनको मैं देख लेता हूँ। तो मध्य प्रदेश में देखेंगे तो कायथा, मैंने बताया ना, कायथा की संस्कृति पहले थी, उसके बाद आई मालवा संस्कृति। कायथा संस्कृति में एरड़ हो गया, त्रिपुरी हो गया, मालवा संस्कृति में नवदा टोली और मालवा क्षेत्र हो गए। तो इनको क्षेत्रों को हम थोड़ा सा समझते हैं कि कौन कौन से कैसे कैसे हैं। तो आइए देखते हैं। कायथा से देखेंगे तो कायथा से मिले हैं तांबे के उनतीस कंगन, याद रखिएगा तांबे के उनतीस कंगन कहाँ से मिले हैं, कायथा से मिले हैं। एरड़ से क्या मिला है, एरड़ भी आप देखेंगे तो आगे आगे गुप्त काल में भी आप समझेंगे एरड़ की महत्ता आपको देखने को मिलेगी आगे गुप्त काल में भी। तो लेकिन चूंकि एरड़ में ही देखते हैं, यहां से देखेंगे तो कुबड़दार बैल मिला है, मातृदेवी अग्नि की उपासना के साक्ष्य यहाँ पर मिले हैं, हाथी दांत के लटकन भी यहीं से मिले हैं। तो इसको याद रखिएगा, मातृदेवी एवं अग्नि की उपासना, कुबड़दार बैल, हाथी दांत के लटकन, ये सब चीजें कहाँ से मिली, एरड़ से मिली हैं, एरड़।
आगे आएगा भानुगुप्त का एरल अभिलेख, जब मैं गुप्त काल का जिक्र करूंगा तो उसमें आएगा सती प्रथा का साक्ष्य मिलेगा। मालवा की बात करेंगे तो ये देखिए मालवा क्षेत्र है। मालवा के क्षेत्र में जब आप देखेंगे तो आपको दिखेगा नवदा टोली है और मालवा है। तो मालवा से क्या मिला है? कपास उत्पादन के साक्ष्य मिले हैं और चरखे के साक्ष्य मिले हैं। नवदा टोली है, इसका चूंकि मैं आपको जिक्र कर दूं, इसका उत्खनन जो है एच डी संकालिया ने किया था और इसके जो प्रमुख जो यहाँ के जो मिले हुए अवशेष हैं उनमें से सबसे बड़ी ग्रामीण बस्ती थी। तो पूछा जाए कि ताम्र पाषाण काल की सबसे बड़ी ग्रामीण बस्ती कौन सी थी, तो नवदा टोली ही थी। कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। अनाजों के प्रकार, यहाँ पर कई प्रकार के अनाज वगैरह भी यहाँ से मिले हैं। कहाँ से? नवदा टोली से ही मिले हैं, याद रखिएगा। तो अनाजों अनाजों के प्रकार और सबसे बड़ी ग्रामीण बस्ती। मालवा का मैंने बताया कपास उत्पादन, क्योंकि आप वर्तमान संदर्भ में भी आप देखेंगे तो मालवा जो एमपी के आसपास ये जो क्षेत्र है ये काली मिट्टी के लिए ज़्यादा जाना जाता है, इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे कपास हो गया, सोयाबीन हो गया, ये सब काली मिट्टी में खूब पन, पनपते हैं, उनको ऐसी मिट्टी ही चाहिए। तो इस क्षेत्र में मालवा के क्षेत्र में कपास उत्पादन के साक्ष्य में देखने को मिलते हैं। तो कपास उत्पादन कहाँ से? मालवा से। नवदा टोली से मैंने बताया सबसे बड़ी ग्रामीण बस्ती और अनाजों के प्रकार यहाँ से मिले। अब हम बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान में देखेंगे तो आहाड़ संस्कृति है। आहाड़ जो है ये तांबे के लिए काफी फेमस है। इसके आसपास के जो ये क्षेत्र आप देखेंगे तो ये पूरा क्षेत्र जो है आप देखने को मिले सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र है। और कहते हैं यहाँ के लोग ही यहाँ आकर के बस गए थे, ऐसी ऐसी बातें हैं। लेकिन अभी चूंकि सिर्फ परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करने के करने इसलिए उन बातों का जिक्र करेंगे। तो आहार जो था तांबे, यहाँ पर काफी ज्यादा तांबा था, इसलिए इसको बोलते हैं तांबे के सबसे ज्यादा साक्ष्य मिले हैं। तांबे के यहाँ कई सारी चीजें मिली, इसलिए इसको तांबवती भी कहते थे। तांबवती किसको बोलते थे? तो आहाड़ को बोलते हैं, इसलिए आहाड़ के नाम पर इसको आहाड़ संस्कृति भी कह देते हैं, तो याद रखिएगा। और कपड़े के छपाई के यहाँ पर मिले ठप्पे वगैरह जो नहीं करते हैं, जैसे आप कोई भी ठप्पा वगैरह लगाना, तो ये सब यहाँ कपड़े के छपाई का काम भी यहाँ पर होता था। अब यहीं पर देखेंगे राजस्थान में आहाड़ है, गिलुंद भी यहीं पर राजस्थान में ही है। तो गिलुंद से क्या मिला? अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं। अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? गिलुंद से मिले हैं, तो इसको याद रखेगा। इसके बाद बालाथल है। बालाथल भी देखिए यहीं राजस्थान में ही है। तो बालाथल से पत्थर एवं तांबे के उपकरण कहाँ से मिले? बालाथल से काफी ज्यादा मात्रा मिले, लेकिन कोई परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट नहीं है। बालाथल याद रखिएगा राजस्थान में ही है। इसके बाद है गणेश्वर। गणेश्वर थोड़ा इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि राजस्थान का जो खेतड़ी है, खेतड़ी तांबे की खान है, उस क्षेत्र में स्थित था। और कहते हैं कि गणेश्वर से ही आप देखें तो सिंधु घाटी सभ्यता के क्षेत्रों में आप देखें तो वहां पर तांबे की आपूर्ति इससे की जाती रही होगी। और गणेश्वर से क्या क्या मिला ये देखते हैं। तीर की नोक मिली है, बर्छा मिला है, कंगन मिले हैं और छेनी मिली है। छेनी देख ठोकते हैं जिसपे कहीं रख के ठोक दीजिए, उस पर फिर थोड़े से हथौड़े से ठोकते नहीं, छेनी छेनी मिली है। बर्छा मिला है, मार कर से किसी की चीज का शिकार करते हैं ना, बर्छा जो होता है, बर्छा मिला है। तीर की नोक वगैरह, जो तीर का आगे का नोक जो नहीं इस तरह के शेप में जो होता है ये, जैसे ये ये आगे मान लिया तीर है तो ये मिला है, तो तीर की नोक मिली है। ये सब चीजें मिली कहाँ से? और खेतड़ी खान के समीप था, तांबे के यहाँ खूब आपूर्ति खूब यहीं से होती थी, तो इसको याद रखिएगा खेतड़ी खान के समीप था। और गणेश्वर जगह का नाम है, है कहाँ पे? ये भी राजस्थान में ही है गणेश्वर, याद रखिएगा। तो ये हो गया गणेश्वर। अब आइए बात करते हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र की बात करेंगे तो महाराष्ट्र को बोलते हैं जोरवे संस्कृति, जो कि मैं मृदभांड वगैरह यहाँ से खूब वगैरह मिले भी हैं, लेकिन चूंकि अभी मृदभांडों का जिक्र बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट चीज़ों को भी, खैर यहाँ पे भी थोड़ा राजा जब हम यहाँ की बात करेंगे महाराष्ट्र की तो थोड़ा सा मृदभांडों के प्रकार चेंज होंगे, तो उसको मैं अभी हल्का जिक्र करूंगा। आइए देखते हैं महाराष्ट्र में जब हम देखेंगे तो यहाँ का जो क्षेत्र है वो अहमदनगर हो गया, नासिक हो गया और पुणे वगैरह का क्षेत्र हो गया। इन सब क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा अवशेष मिले हैं। इसमें हम देखेंगे तो क्षेत्रों की बात करेंगे जोरवे, दायमाबाद, नेवासा, इनाम गांव, सोनगांव, ये सब क्षेत्र यहाँ के फेमस हैं। अब ये जो क्षेत्र फेमस हैं इनमें हम जब देखेंगे तो जैसे दायमाबाद है, तो दायमाबाद वैसे तो कहते हैं दायमाबाद आप पढ़ेंगे कि जब जब मैं सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ाऊंगा तो उत्तर में मांडा से दक्षिण में दायमाबाद, ये क्या होगी, दक्षिणी छोर होगा सिंधु घाटी सभ्यता का। तो इसको हम बात करेंगे यहाँ पर दायमाबाद से, तो दायमाबाद यहाँ पर, तो ये कहते हैं यहाँ ये जो क्षेत्र था ये दायमाबाद, ये मतलब आप देखेंगे तो ये ताम्रपाषाण काल से भी संबंधित है। तो इससे कहाँ यहाँ क्या क्या मिला है ये देखते हैं। ताम्रपाषाण काल से रथ मिले हैं, रथ चलाते मनुष्य मिले हैं, याद रखिएगा रथ चलाते हुए मनुष्य तांबे के। सबसे बड़ी ताम्रपाषाण कालीन बस्ती मिली है यहाँ पर, सबसे बड़ी ताम्रपाषाण कालीन बस्ती मिली है कहाँ से, तो मिली दायमाबाद से। अगर जो ग्रामीण की बात करी जाएगी तो नौदा टेली हो जाएगी, नौदा टोली, याद रखिएगा। सांड मिला है, गैंडा मिला है, हाथी मिला है, कलश समाधान के साक्ष्य हैं। अब कलश समाधान क्या है, कलश समाधान मतलब कि यहाँ पर थोड़ा कह सकते हैं कि यहाँ के जो लोग थे, आप देखिए तो कलश समाधान यहाँ के लोग जब मरने के बाद जब लोग मर जाते थे तो उनको क्या करते हैं, कलश में, जैसे होता नहीं कि अब अब कलश वगैरह कहीं नदी वगैरह में, पवित्र नदी स्थान पे क्या करते हैं कि विसर्जित कर दिया था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं था। यहाँ पर क्या था कि जो कलश वगैरह मिले हैं वो घर के अंदर ही, मतलब फर्श के नीचे ही उनको क्या कर दिया जाता था, दफना दिया जाता था फर्श के नीचे ही। तो इसको याद रखिएगा कहाँ पर, दायमाबाद में। और चूंकि यहाँ पर जो समाधान मतलब कह सकते हैं जो शव के साक्ष्य वगैरह मिले हैं तो उनसे ये मिलता है कि जो जोरवे संस्कृति, जोरवे का हिस्सा है, तो जोरवे में जब हम देखेंगे तो यहाँ पर जो सिर वगैरह मिले, मतलब कि जो मिलता है तो उत्तर से दक्षिण की ओर, सिर उत्तर की ओर दक्षिण की ओर जो है पैर रहते थे। तो समाधान वगैरह यहाँ पर आपको मतलब जो मिलेंगे तो इस तरीके से शव को इस तरीके से रखा था, सिर उत्तर की ओर पैर दक्षिण की ओर होते थे, तो इसको याद रखिएगा। तो कलश के कलश समाधान ये सब यहाँ पर मिले हैं, तो ये सब याद रखिएगा। नेवासा में देखेंगे तो नेवासा में कपास और पटसन के साक्ष्य मिले हैं। नेवासा में कपास और पटसन के साक्ष्य, पटसन और कपास, जूट वगैरह पटसन, नेवासा, ये देखिए सब यहीं पर हैं। इनाम गांव से वर्ग विभाजन के साक्ष्य मिले, कच्ची मिट्टी के घर मिले हैं, याद रखिएगा कच्ची मिट्टी के घर और वर्ग विभाजन कहाँ से, इनाम गांव से मिले हैं। और बात करेंगे जोरवे से तो सौ मैंने बताया सब उत्तर दक्षिण।
जोरवे संस्कृति याद रखिएगा। तो और पश्चिम बंगाल के दो क्षेत्र हैं, मिदनापुर, वीरभूमि। बाकी आप देखेंगे चिरांद वगैरह भी बिहार के, ये भी हैं, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यूपी में देखेंगे तो कई साथ हैं, आप यूपी में भी मिले, जैसे अतरंजी खेड़ा ले लीजिए या जैसे सहारनपुर का क्षेत्र ले लीजिए, इन सब क्षेत्रों में, लेकिन कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, इसलिए मैं अभी उन, उन, उन जगहों का जिक्र मैं नहीं कर रहा हूँ। आगे जैसे जैसे इतिहास बढ़ेगा उन, उन जगहों की जब जब महत्ता आएगी तो उनका जिक्र भी आगे हम करेंगे, तो उनको हम आपको आगे बताएंगे। तो इसको समझिएगा, जो भी चीज़ें थी मैंने आपको बताया, जैसे आहाड़ पत्थरों के घर मिले, खास इंपॉर्टेंट चीज़ आहाड़, आहाड़ को क्या बोलते हैं, ताम्बवती बोलते हैं। गिलुंद से अग्निकुंड के साथ मिले। गणेश्वर से देखेंगे तो खेतड़ी के पास था तीर की नोक, बरछा, कंगन, छेनी, ये सब मिला है। और इनकी ड्यूरेशन भी याद रखिएगा, जोरवे 1400 से 700, आहाड़ 2000 से 1400 बीसी, कायथा 2200 से 2000, मालवा 1800 से 1200। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, याद करने की जरूरत है नहीं। अलग अलग परीक्षा, अलग अलग किताबों में अलग अलग आंकड़े दिए हुए हैं। हर हर इतिहासकार अपनी हिसाब से चीज़ों को एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं अलग अलग हिसाब से, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे लगता नहीं कि आप सनों वगैरह के याद रखें। कायथा देखिए इन सब में देखने को मिलता है 2200 से 2000, तो कायथा पुरानी, इसको याद रखें बस। बाकी क्या मुझे लगता नहीं कि और कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जोरवे थोड़ा नहीं है, 700 तक, 1400 से 700, जोरवे नई को भी याद रख लीजिएगा, तो इसको आप याद रखिएगा। बाकी आप जैसे इनाम गांव मैंने देखा, एक प्रश्न पूछा गया था कि इनाम गांव जो है वो किस राज्य में स्थित है, मतलब ताम्रपाषाणकालीन स्थल इनाम गांव किस राज्य में वर्तमान में कहाँ पड़ेगा, तो ये कहाँ पड़ेगा, ये पड़ेगा महाराष्ट्र में। तो इनाम गांव इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पूछा गया इससे प्रश्न। दायमाबाद, दायमाबाद सिंधु घाटी सभ्यता में भी हम दायमाबाद का जिक्र करेंगे, वो भी इंपॉर्टेंट है। बाकी जैसे मैंने बताया कि गणेश्वर मैंने बता ही दिया, और इधर आप देखेंगे तो ए, एरड़ कोलका से याद रखिएगा। और नौदा टोली तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, नौदा टोली का उत्खनन किसने कराया, बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता है नौदा टोली। तो ये सब चीजें रही। आगे मैं जब इतिहास जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, ये तो हो गई बातें जो मैंने बताया आपको ताम्र पाषाण काल की भारत के संदर्भ में। आगे जब अभी तो फिलहाल हिस्ट्री जब मेडुअल मतलब ये जो मैं हिस्ट्री चला रहा हूँ एशियंट हिस्ट्री, इसके आगे आने वाले चरणों में जब ये खत्म हो जाएगा एशियंट हिस्ट्री तो मैं जिक्र करूंगा फिर से हिस्ट्री की। तो इसमें विश्व के जब इतिहास की बात करेंगे तो ताम्र पाषाण काल वैश्विक स्तर पर इनका विभाजन बताएंगे कि ताम्र पाषाण में वैश्विक स्तर पर कहाँ कहाँ चीजें मिली हैं, तो उनको आप समझिएगा और आपको अच्छा भी लगेगा। लेकिन पहले चूंकि इतिहास की जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये सीरीज है, इसलिए इसको जल्दी से जल्दी मैं खत्म करने की कोशिश करूंगा। वीडियो आपके पास देख रहे हैं, निरंतर वीडियो आपके पास आ रहे हैं, आप लोग भी इसको अच्छे से कंटिन्यू पढ़ते रहिए, नोट्स वगैरह बनाते रहिए, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इससे आपको परीक्षाओं में बहुत सारे प्रश्न मिलने वाले हैं। इसलिए मैं इसको आपको देखिए बिल्कुल विस्तृत रूप से चीज़ों को जितना हो सकता था मैं बता रहा हूँ, और भी इसमें डीप में घुसा जा सकता है ऐसे, लेकिन मुझे लगता नहीं कि आप फिर परीक्षा से इतर चले जाएंगे, इसलिए मैं चीज़ों को एक लहजे से और काफ़ी अच्छी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। आप इनको नोट जरूर कर लीजिएगा और ये मैप जरूर बना लीजिए आप, खासकर इंपॉर्टेंट तौर पे जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ ये मैप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है।
जगहों को नोट कीजिए, कभी भूलेगा नहीं, याद रखिएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता का, मैं वीडियो लेकर के आऊँगा। और सिंधु घाटी सभ्यता के वीडियो में थोड़ा टाइम लगेगा, मतलब कि वीडियो आने में टाइम नहीं लगेगा, वीडियो के कई पार्ट में आना पड़ेगा, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता एक वीडियो में नहीं समाप्त की जा सकती। काफ़ी बड़ा सेक्शन है और इसमें कई सारे क्षेत्र भी हैं और उनको पूरा विस्तृत रूप से बताने के लिए कम से कम दो से तीन वीडियो चाहिए ही चाहिए, तब जाकर सिंधु घाटी सभ्यता खत्म होगी। सिंधु घाटी सभ्यता के बाद हम आपको बात करेंगे ऋग्वैदिक काल की, मतलब वैदिक काल की बात होगी, इन सब आर्यों का भारत में आगमन की बात मैं करूंगा। तो इन सब चीज़ों की सीरीज वाइज चलेंगे और जैसे जैसे इतिहास आगे बढ़ेगा वीडियो भी उसी तरीके से बढ़ती जाएगी, तो टेंशन मत लीजिए। वीडियो को पुनः एक बार देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।